हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Shweta. Welcome to my channel cooking baking. आज मैंने दो केजी का केक ऑर्डर पे बनाया, जिसके लिए मैंने टॉपर भी बनाया और व्हिपिंग क्रीम को कैसे परफेक्ट व्हिप किया और मैंने कैसे ऑर्डर पूरा किया, इसकी वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। 12 इंच का यहाँ पे केक टिन मैं ले रही हूँ और उसमें मैंने रिफाइंड ऑयल अच्छी तरीके से लगा दिया है चारों तरफ। मैं इसमें पार्चमेंट पेपर लगा रही हूँ। पार्चमेंट पेपर आपके पास है तो लगाएं, नहीं तो मैदे की कोटिंग भी इसमें कर सकते हैं। 2 kg cake के लिए मैं यहाँ कितना प्रीमिक्स ले रही हूँ आपको यहाँ दिखा रही हूँ। मैं यहाँ 2 kg cake के लिए 800 ग्राम के बराबर प्रीमिक्स ले रही हूँ और कप से देखें तो 5 कप के बराबर ये प्रीमिक्स ले लिया है मैंने। 800 ग्राम से थोड़े कम प्रीमिक्स में भी काम चलेगा अगर आप ऊपर के लेयर को काट के नहीं हटाएंगे तो। मैंने 5 कप के बराबर यहाँ प्रीमिक्स लिया था, उसके लिए मैं इसमें 2.5 कप पानी डालने वाली हूँ। इस तरीके से पहले मिक्स कर देने से प्रीमिक्स ऊपर की तरफ नहीं उड़ता और चारों तरफ नहीं फैलता, इसलिए पहले मैंने ऐसे ही मिक्स कर दिया और उसके बाद मैं इस हैंड ब्लेंडर से इसे मिक्स कर ले रही हूँ। 5 कप प्रीमिक्स है तो 2.5 कप के बराबर पानी लगेगा ही। इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा नहीं रखनी है, 2 से 3 पे ही इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर दूंगी मैं। आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा सा वाइटनेस आ रहा है, हल्का सा ये थोड़ा सा फ्लफी टाइप का हो जाएगा। अब इस जगह पे मैं इसमें 2 टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल डालूंगी। रिफाइंड ऑयल अनफ्लेवर्ड होगा तो ज़्यादा अच्छा रहता है। रिफाइंड ऑयल डालकर भी थोड़ा सा मैं इसे मिक्स कर लूँगी, ज़्यादा मिक्स इसे नहीं करना है। ये केक का ऑर्डर शाम को आया और मुझे इसे सुबह 6 बजे देना था, इसलिए मैंने प्रिपरेशन शाम से ही शुरू कर दिया था। अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है, फिर भी मैं स्पैचुला से थोड़ा सा इसे मिक्स करूँगी। ओटीजी को मैंने 160 डिग्री पे प्रीहीट कर लिया है और 160 डिग्री पे ही इसे 45 मिनट तक बेक करूँगी। हर ओटीजी अलग होता है, इसलिए 40 मिनट के बाद आप चेक कर लें। 2 kg cake के लिए मैं यहाँ पे 400 ग्राम डार्क कंपाउंड ले रही हूँ। एक स्लैब मैंने पूरा ले लिया है और इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट रही हूँ। इसी से मैं टॉपर भी बनाऊंगी और इसी से मैं गनाश भी तैयार करूंगी।
कभी भी कंपाउंड चॉकलेट को फ्रिज में नहीं रखना चाहिए, बाहर ही रूम टेम्परेचर पे ही रखना चाहिए। मैं इसे 30 सेकेंड के लिए ओवन में मेल्ट करूँगी। आप चाहें तो डबल बॉयलर में भी मेल्ट कर सकते हैं इसे। 30 सेकेंड के लिए मैंने इसे ओवन में मेल्ट कर लिया है और मैंने एक दो मिनट इसे ऐसे ही छोड़ दिया था। ये खुद ब खुद इतना अच्छा मेल्ट हो चुका है। 10 से 15 सेकेंड के लिए मैं फिर से इसे ओवन में और मेल्ट कर लूँगी। अब इससे मैं टॉपर पहले बना ले रही हूँ, इसलिए मैंने सिलिकॉन की ये दो मोल्ड लिए हैं। इसे मैंने अच्छी तरीके से धोकर और इसका पानी बिल्कुल हट सुखा दिया है। पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, नहीं तो अच्छे से हमारा चॉकलेट नहीं इसमें सेट होगा और अच्छे से इसमें से निकलेगा भी नहीं। इसको मैंने चम्मच से पहले इस तरीके से डालकर फैला दिया और मैं इसको तब तक टैप करूँगी जब तक कि इसके चारों तरफ कोने-कोने में चॉकलेट ना चला जाए और इसका शेप बिल्कुल परफेक्ट ना आ जाए। अब मैं इसे फ्रिज में 15 मिनट के लिए छोड़ दूँगी ताकि ये सेट हो जाए। अब मैं कुछ इस तरीके का भी बना ले रही हूँ। अब बबली चॉकलेट जो होता है उसी का छोटा और बड़ा शेप मैं यहाँ पे बना रही हूँ। चॉकलेट जब रूम टेम्परेचर पे आ जाए तभी आप मोल्ड में डालें ताकि चॉकलेट इससे बहुत ही अच्छा बनकर निकलता है, पूरी शाइन होती है इसमें। मोल्ड से चॉकलेट इसी तरीके से निकालें। मोल्ड को पहले उल्टा कर ले और हल्के हाथों से इसे खींचते हुए निकाले ताकि ये बिल्कुल टूटे ना और आपका परफेक्ट शेप आपके हाथ में आ जाए। जो लोग गार्निशिंग डायरेक्ट चॉकलेट से नहीं बना सकते हैं उन लोगों के लिए ये मोल्ड बहुत ही अच्छा है। जो होम बेकर हैं उनके लिए ये मोल्ड बहुत ही अच्छा है। आप देख सकते हैं कि बहुत ही आसानी से कितना खूबसूरत गार्निशिंग हमारा तैयार हो गया है। दूसरा चॉकलेट जो गार्निशिंग के लिए मैंने बनाया है उसे भी मैं निकाल ले रही हूँ और ये देखिए कितना खूबसूरत बबली चॉकलेट बनकर तैयार हुआ है। हल्के हाथों से उल्टा करके इसी तरीके से आप निकालें तो चॉकलेट टूटेगा भी नहीं और चॉकलेट के ऊपर कोई आपके हाथों के निशान भी नहीं होंगे। ये 400 ग्राम मैंने चॉकलेट मेल्ट किया था, लेकिन उसमें से 100 ग्राम के करीब हमारा चॉकलेट निकल चुका है। तो अब मैं इसमें 150 ग्राम के करीब अमूल फ्रेश क्रीम डाल रही हूँ। मैंने हाफ का रेशियो रखा है, यानी 300 ग्राम डार्क कंपाउंड है और इसमें 150 ग्राम के करीब अमूल फ्रेश क्रीम मैंने डाल दिया है। इसे मिक्स कर लूँगी और इसे 15 से 20 सेकेंड के लिए मैंने माइक्रोवेव कर लिया।
चॉकलेट को जितना हम इस तरीके से मिक्स करेंगे, उसकी शाइन उतनी ही बढ़ती जाएगी। इसलिए मैं इसे बहुत देर तक अच्छी तरीके से मिक्स कर चुकी हूँ और आप देख सकते हैं शाइन कितनी अच्छी आई है। केक भी बेक हो चुका है और ठंडा भी हो चुका है तो मैं अब आगे व्हिपिंग क्रीम तैयार कर ले रही हूँ। मैं यहाँ 700 ग्राम व्हिपिंग क्रीम ले रही हूँ और आप देख सकते हैं कि मुझे जल्दी जल्दी केक बनाना था, इसलिए पूरी तरीके से व्हिपिंग क्रीम मेल्ट भी नहीं हुआ था। उसे मेल्ट करने के लिए पहले मैं स्पून से उसे तोड़ ले रही हूँ और अच्छी तरीके से मिक्स कर ले रही हूँ। और इसे फिर हैंड ब्लेंडर से मैं इस तरीके से मिक्स करूँगी। अगर आपके साथ भी कभी ऐसा होता है कि जल्दीबाजी में केक का ऑर्डर आता है और पूरी तरीके से आप मेल्ट नहीं कर पाते हैं व्हिपिंग क्रीम को, तो आप स्पून की सहायता से उस तरीके से कर लें या फिर आप स्पीड वन पे थोड़ी देर के लिए हैंड ब्लेंडर को पहले चलाकर और आइस क्रिस्टल को पूरी तरीके से तोड़ लें। कभी कभी ऐसा भी होता है कि व्हिपिंग क्रीम को हम व्हिप्ड कर देते हैं और बाद में जब थोड़ी देर बाद हम उसे आइसिंग करने के लिए यूज़ करते हैं तो हमारा क्रीम पतला हो जाता है, उसमें आइस क्रिस्टल बाद में टूटते हैं। तो उस परिस्थिति में आप फिर से व्हिपिंग क्रीम को हैंड ब्लेंडर से दो मिनट के लिए व्हिप्ड कर लें तो वो आसानी से परफेक्ट व्हिपिंग क्रीम तैयार हो जाएगी। क्रीम व्हिप्ड हो चुकी है कि नहीं, ये पहचान के लिए आप इस तरीके का यूज कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस तरीके से क्रीम सेट हो चुका है। आप उल्टा करके भी देख सकते हैं, अगर क्रीम नहीं गिर रहा है तो भी है। और ये लाइनिंग हो जाती है, ये भी पहचान है कि आपका व्हिपिंग क्रीम तैयार है। मैं यहाँ पे फॉन्डेंट ले रही हूँ और इसमें मैंने सीएमसी पाउडर डाल दिया है। सीएमसी पाउडर मैंने वन फोर्थ टी स्पून लिया है और इसमें अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है। अगर मुझे केक एक दो घंटे में देना रहता तो मैं इस प्रोसेस को नहीं करती, डायरेक्ट फॉन्डेंट से भी मैं बनाकर और केक दे देती। लेकिन फॉन्डेंट से मैं नाम लिखती हूँ और पूरी तरीके से केक रेडी करके और फ्रिज में रखने वाली हूँ, तो उस पर नाम भी मैं लिख कर ही रखने वाली हूँ, तो फॉन्डेंट हमारा मेल्ट ना हो, ख़राब ना हो, इसलिए मैं इस प्रोसेस से इसे बना रही हूँ सीएमसी पाउडर डालकर। मैंने इस तरीके से लंबा बेल लिया है और मैं इस तरीके से कैंची से काट कर इसको सही शेप दे रही हूँ।
दोनों साइड में मैं इसी तरीके से कैंची से काट लूँगी। अभी तो ये आपको फॉन्डेंट सॉफ्ट दिख रहा है, मुलायम दिख रहा है, लेकिन थोड़ी देर के बाद ये हार्ड हो जाएगा। और रात भर इसे मैं फ्रिज में रखूँगी नाम लिखकर तो भी ये बिल्कुल जैसा रखूँगी वैसा ही रहेगा। जी छः बजे सुबह ये केक डिलीवर करना है, इसीलिए मैं इस प्रोसेस से रात में ही बनाकर रख दे रही हूँ और सुबह मैं इसे दे दूँगी। रेड में भी मैंने सीएमसी पाउडर डाल दिया, रेड कलर मैं फॉन्डेंट बनाकर रखती हूँ नाम लिखने के लिए, तो उसमें भी मैंने सीएमसी पाउडर डाल दिया है और उसे भी मिक्स कर लूँगी और उसको अच्छी तरीके से पतला बेल लूँगी पहले। होम बेकर्स जो नए नए केक बनाना शुरू करते हैं उनको नाम लिखने में काफ़ी परेशानी होती है। आप इस प्रोसेस से नाम लिखकर और कस्टमर को दे सकते हैं। और आप ये ना सोचें कि ये फॉन्डेंट बहुत ही महंगा होगा, फॉन्डेंट हम यूज़ करेंगे तो हमें महंगा पड़ेगा। आप फॉन्डेंट घर पे बना सकते हैं, जिसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं। बहुत ही आसानी से ये फॉन्डेंट बन जाता है और बहुत ही कम लागत में। केक ठंडा हो चुका है। अब मैं इसे तीन लेयर में काट लूँगी। ऊपर की परत को मैं हटा दूँगी। अगर आप ऊपर की परत को थोड़ा मोड़ा निकालते हैं, ज़्यादा नहीं निकालते, बराबर नहीं करते, तो आप थोड़ा सा कम प्रीमिक्स का भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर हम बेकरी स्टाइल में केक बनाते हैं तो प्रॉपर तरीके से हमें इस तरीके से कटिंग करनी पड़ती है और इसे एक्स्ट्रा जो होता है उसे हमें हटाना पड़ता है। अब मैं इसे तीन लेयर में काट लूँगी। मैंने तीनों लेयर में इसे काट लिया है और अब मैं गनाश को क्रीम में मिक्स करूँगी। टू टेबल स्पून मैं अभी गनाश इसमें यूज कर रही हूँ क्रीम में, ताकि मैं इसकी क्रम कोटिंग कर सकूँ। मैंने 800 ग्राम प्रीमिक्स यूज किया है। उसके बाद मैंने इसमें 700 ग्राम व्हिपिंग क्रीम को व्हिप्ड किया है। 400 ग्राम चॉकलेट को मैंने मेल्ट किया है, उसी से मैंने गार्निशिंग भी बनाई है। और मैंने इसमें 150 ग्राम अमूल फ्रेश क्रीम डाला है। ये प्रॉपर तरीका है जो दो के जी का परफेक्ट केक आपका बन जाएगा। थोड़ा उन्नीस बीस तो होता रहता है, इसलिए कोई बात नहीं, आप इस तरीके से इस मेजरमेंट के साथ दो के जी का केक का ऑर्डर ले सकते हैं और बना सकते हैं। दो के जी का केक है, इसलिए मैं बेस के ऊपर ही डायरेक्ट क्रम कोट भी कर रही हूँ, क्योंकि क्रम कोट करने के बाद हम लोग पैलेट नाइफ से उठाकर बेस पे रखते हैं।
2 kg ka cake होने के कारण थोड़ा वो मुश्किल हो जाता है, इसलिए मैं डायरेक्ट बेस पे ही इसकी क्रम कोटिंग कर रही हूँ। मैंने पहला लेयर डाल दिया, उस पर मैंने मिल्क से सोक किया था और किनारे में अच्छी तरीके से सोक करना चाहिए ताकि केक में क्रैक ना आए। केक का पहला लेयर रखने के बाद मैंने इस पर क्रीम लगा दिया था और मैंने वाइट और डार्क चॉकलेट चिप्स डाल दिया था। साथ ही थोड़ा चॉकलेट गनाश भी रखा था। ये बच्चों के लिए केक बन रहा है तो चॉकलेटी होना चाहिए अच्छी तरीके से। मैंने इस पर अच्छी तरीके से गनाश लगा दिया और चॉकलेट चिप्स भी अच्छी मात्रा में इसमें डाल दिया और मैं थर्ड लेयर भी इसके ऊपर रख रही हूँ। Teacher's डे के लिए मैंने ये केक बनाया था और मुझे सुबह बच्चे को तैयार करके स्कूल भी भेजना था और उसी के स्कूल में मैं, मुझे ये केक देना था, इसीलिए मैंने रात में ही इसे प्रिपेयर कर लिया और मैंने सुबह बेटे को तैयार किया और केक लेकर उसके स्कूल में पहुंच गई थी। क्रम कोट करके मैंने इसे आधे घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख दिया था और अब मैं इस पर फाइनल आइसिंग कर रही हूँ। मैं नूर के ट्रायंगल स्क्रैपर से इस तरीके से साइड में डिज़ाइन बना रही हूँ। दोस्तों, अगर आप बिगिनर्स हैं तो आप नूर का ये ट्रायंगल ज़रूर ख़रीद लें, क्योंकि अगर आपके साइड में बहुत ही अच्छा डिज़ाइन नहीं बन पाता, स्मूथ नहीं अच्छी तरीके से होता, तो आप इस ट्रायंगल की मदद से बहुत ही अच्छा डिज़ाइन साइड में बना सकते हैं। अब मैं यहाँ पे ड्रिपिंग कर ले रही हूँ पाइपिंग बैग की सहायता से। उसी चॉकलेट गनाश में मैंने एक चम्मच गर्म दूध मिला दिया था और वो देखिए इस तरीके का ड्रिपिंग के लिए तैयार हो गया। देखा कितना आसान है चॉकलेट गनाश बनाना, उसको दोनों तरह से हम लोग यूज कर सकते हैं इसी तरीके से। एम वन नोजल से मैं इस तरीके का डिज़ाइन इस पे बना ले रही हूँ। बेटे की फरमाइश थी कि इसी तरीके का डिज़ाइन चाहिए, तो इसलिए मैंने इसी तरीके का डिज़ाइन बनाया था। इसके बीच में मैं चॉकलेट गनाश जो बच गया है उसे मैं डाल दूँगी। एम वन नोजल से ही मैं इसका बॉर्डर भी तैयार कर ले रही हूँ। अभी इसे मैं गनाश डालने के बाद 10 मिनट के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख दूँगी। हमारी गार्निशिंग तैयार है और मैंने यहाँ शॉर्ट्स में थोड़ा सा गोल्डन डस्ट डालकर इसे मिक्स कर लिया है और गार्निशिंग के ऊपर इस तरीके से मैं डस्टिंग कर रही हूँ। गोल्डन डस्ट मैं डाल दे रही हूँ ताकि ये थोड़ा और अच्छा दिखे।
अब मैं गोल्डन डस्ट से कोट किया हुआ शॉर्ट्स मैं इस तरीके से लगा दे रही हूँ चारों तरफ। बच्चों के पास जा रहा है तो चॉकलेट का मज़ा ज़्यादा उठाएंगे, इसलिए मैं इस पर गार्निशिंग चॉकलेट का इस तरीके से कर रही हूँ। किटकैट भी मैं इसके ऊपर लगा दूँगी इस तरीके से। अगर आप होम बेकर हैं और गार्निशिंग बनाने में आपको प्रॉब्लम होती है तो आप इस तरीके का सिलिकॉन मोल्ड ज़रूर ले लें। केक रेडी हो चुका है और आप चारों तरफ से इसे देख सकते हैं। परफेक्ट केक है ना बेकरी जैसा। मुझे उम्मीद है इस केक से आपको बहुत कुछ हेल्प मिली होगी कि आप घर में इस तरीके का केक बना सकते हैं और अपना ऑर्डर पूरा कर सकते हैं 2 केजी का भी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही साथ मेरे चैनल पे नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये मेरी पैकिंग हो रही है कि मैं इसको किस तरीके से पैक कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। मैंने 2 kg के केक के लिए बॉक्स थोड़ा सा मोटा लिया है और इस तरीके से मैं स्टेपल भी कर रही हूँ ताकि किसी तरीके से गलती ना हो और केक हमारा सही सलामत जगह पे पहुँच जाए। रात के 10 बज रहे हैं और इसे मैं फ्रिज में रख दूँगी सेट होने के लिए अब।